डॉक्टर अमेटकर अधिवक्तर संग के माध्यम से आज विदीशा में दूसरा प्रांती अधिवेशन का आयोजन किया गया जिसमें प्रदेश के बिविने जगों से अधिवक्तर संग के पदधिकारी सम्मिलेत रहे उन्होंने बताय कि लोगतंत्र सिर्फ लाइन में खड़ निदे तो हमें उसमें भी स्थर्फ इप्रुमेंट करने चाहिए थि जभी हम लोग करते रहे हैं इतना क्यौन है उतना हम करte हैं लेकिन हमको इस निर्ग का पीशेखी जानकारिय को थीघी है बड़ा दफ होता है कई छोटी-छोटी गहना हो गना तक जेल में पहुंचाते हैं और जो सक्ति साली व्यक्ति है ताकर नबारा है वो उसमें रखना को अंजाम दिया उसके बावजी दियों फ्री है तो इसमें भी हमको गहन चिंदन करने चाहिए और इसमें आप लोग सब्सक्राइब करें और ये पब्लिक अगयानेस के लिए होने सब्सक्राइब करें यह हमारे संगठन का निरंतर सभी प्रांती जो अधिवेशन है उसी की कड़ी में यहां का यह जितिये प्रांती संभिलन है और जो प्रांती संभिलन है वो डिफरेंट डिफरेंट विश्वों पर है जैसा कि खासतोर से जो हमारे मद्द प्रदेश में जो विशे है वो इस पात को लेकर है कि चुनाओ के समय लाइन में लगकर मात्र में लगकर बोड डालने का नाम ही लोक तंत्र नहीं है बलकि उसके आगे भी लोक तंत्र का बहुत बड़ा कारिक्रम है कहा कहा से आये हैं यहां पर आकूजाले गाट के साथी हैं विदीशा के हैं मुरेना के साथी हैं तं मारा प्रांथ आप 민주 FE महां कि और अरा शूंत्य बेदर के साथी है कौमन भुद को यहां पर नहीं बुलाया गया